Hello friends, welcome to my channel Hindi Knowledge Video. चीन ने भारत सीमा पर दुश्मनी का गंदा खेल खेला तो भारत ने चीन से मुंह मोड़ लिया। अब एक बार फिर से चीन भारत से दोस्ती करने के लिए लालच दे रहा है और कोशिश कर रहा है कि चीन अपनी कंपनियों को भारत में फिर से घुसपैठ करवाकर उसे काबू में कर ले। लेकिन भारत ने चीन से आए ऑफर को ठुकरा दिया और कह दिया कि चीन की किसी कंपनी के लिए भारत में कोई जगह नहीं। दरअसल भारत ने चीन की इलेक्ट्रिक car कंपनी बीवाईडी के 1 बिलियन डॉलर के ऑफर को ठुकराते हुए कह दिया कि नहीं चाहिए तुम्हारी इलेक्ट्रिक car. जिसके बाद ये साफ हो गया कि चीन की कंपनियां मोदी राज में भारत में तो नहीं घुस पाएगी। अब ये तो रही झटके की बात, लेकिन चीन कंपनी बीवाईडी की बात करें तो इस चीनी कंपनी ने भारत के सामने खजाना खोलने जैसा ऑफर रख डाला था, क्योंकि ये चीनी कंपनी भारत में एक अरब डॉलर का निवेश करना चाहती थी। आपको बता दें कि चीन की इलेक्ट्रिक car कंपनी चाहती थी कि वो Hyderabad based Megha engineering infrastructure limited के साथ पार्टनरशिप करके भारत में इलेक्ट्रिक car का एक प्लांट लगाए। लेकिन अब चीनी कंपनी के खेल का दी एंड हो चुका है और केंद्र की मोदी सरकार ने चीन की इलेक्ट्रिक car कंपनी बीवाईडी के ऑफर को खारिज कर दिया। अब ऑफर को खारिज करने की पीछे की वजह तो आपके दिमाग में आ रही होगी, लेकिन मोदी सरकार ने इसके पीछे की वजह सुरक्षा बताई। ऐसी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।